छे गेनों पर दस रन चाहिए यहां से छे गेनों पर दस रन चाहिए देखिए और गेज जो है वो दिल्शाद भाई के हाथों में है वो बहुत ही अन्गवी बॉलर है और अपने क्रिकेट जीओं ने बहुत सारे ऐसे फसे मैचो को उने निकला है है हाथ दो या तीन चारन बहुत बार बचाए हैं लेकिन भाई क्रिकेट में हर दिन नया होता है एक लॉंग और एक प्रिकेट एक सॉड़िस को एक स्कॉयर लेक बलिशाद सामना करिंग उनका क्या पढ़िया गेज़ में है दुर्वां चंगावला पांच गेज़ दॉर्द कि कौन कहता है कि आस्मा में सुड़ाख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तव्यत से उचालो यारो कुछ नहीं हो सकता है बस जरूरत है सही जो जज़वे और जनून की पांच गेज़े और दस रेन क्या मैंश है इसे तोर पर क्या कहने इस रोंवांच के अब दोसरे रण के पल्टे है बैट्समैन और आसानी के साथ बोला कर लिया चार गेज़ और अठर जैने से तोर पर क्या मैच है दरसे दिल साम कर बैठेंगे कंजोर दिल के दरसा किस मैच को प्रिकुल ना देखे वह सिर्फ वांकों देखा हाल ही सुले ना फिर नई तो कल का अख़वार पढ़ें अन्यवार कुछ भी हो सकता है दुर घटना से देर भली क्या कमाल की बॉलिंग करें यारकर लेंट के गेट थी और एक रेजर मिल जाएगा सानी के साथ इसे तोर पर यारकर लेंट की एत्ति दिल साथ कुकी इतने अन्गोई बॉलर हैं वो गेट को सही जगां पिछ करा रहे हैं यारकर लेंट की गेट थी जैसे तरह कदमों का इस बढ़य कि तॉर न है यह औरॉड़ आणी का यह रोमांच है आण क्या बढ़े फिल्डिंग लोगों कुछ कि दुआ रा अंधिया आपकी तालियों का हगदार मनी हैं कमज खाम आप ताली मजाईए भाई का बढ़निया क्फिल्डिंग की थी अब आपके जजबे को सलाम करते हैं इसे तोर पर कादले ताली फिल्डिंग संदीब के लिएगा फिर सिर्ट वाद बैट गाए जोजा जी देखिए आज अमको अगता है सम्द ओजा जी का स्वागत है एक गें आखिरी गेद एगें तीन दर क्या यह मैंस टाई होता है बल्लिबाज है संजू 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 क्या मैच चल रहा है मुझे लगता है गज़रो पूर्श निश्य तोर पर यह अब तक का सब्सक्र रोमान चक मैच में कह सकता हो सांसे भोग देने वाला यह मैच इस बीज के तो मुड़ा है और खिलाई जो जूँगा है इस तरीके से इस मैच को एक रण के अंतर से जीत लिया है जाम प्रेश है एक रण से जीत लिया है मैच इसलिए कहा जाता है